सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को, जिससे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो आपको आपके मोबाइल स्क्रीन पे मिल जाएगी।
दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दवाओं के पत्तों पर ये लाल धारी का मतलब क्या होता है? तो आज मैं दोस्तों इसके बारे में आपको थोड़ी इन्फॉर्मेशन दूंगा कि लाल लाइन क्यों होता है और ये होता है तो इसका मतलब क्या होता है। दोस्तों, आपको बता दूं कि भारत एक ऐसा देश बन चुका है जहां दवाइयों का सबसे बड़ा कारोबार होता है और भारत में ही सबसे ज़्यादा दवाई बनाई जाती है। अगर आपने दवाइयाँ खरीदते समय ध्यान दिया होगा तो आपने देखा होगा कि कुछ दवाइयों पर लाल रंग की लाइन लगी होती है। दरअसल दोस्तों, दवा के स्ट्रिप पर अगर लाल रंग की अगर आपको लाइन दिखती है तो इसका मतलब ये होता है ये दवा डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बिना नहीं मिल पाएगा, ना ही मेडिकल स्टोर वाला बिना डॉक्टर के परमिशन के ये दवा किसी को देगा। किसी दवाई के स्ट्रिप पे अगर ये लाल रंग की लाइन होती है तो इसका मतलब ये होता है कि ये दवा टीबी, मलेरिया या फिर पेशाब से रिलेटेड किसी भी बीमारी की दवा होगी। दोस्तों, कुछ दवाइयाँ ऐसी होती हैं जिनको अगर इंसान बिना डॉक्टर के परमिशन से अगर लेता है, कंज्यूम करता है तो उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं और वो साइड इफ़ेक्ट बहुत ही खतरनाक होते हैं। इसलिए दोस्तों, कुछ स्ट्रिप पे ऐसी लाल कलर की धारियाँ होती हैं जिससे अगर मेडिकल स्टोर वाला गलती से भी अगर वो दवाई देता है तो उसको एक चीज़ पता चल सके। इसलिए दोस्तों, जब भी किसी स्ट्रिप पे अगर लाल रंग की धारियाँ देख ले तो समझ जाए कि वो दवा बिना डॉक्टर के परमिशन से ही आपको मिल पाएगा। तो दोस्तों, जैसे जनरल इन्फॉर्मेशन लाया था मैं आपके लिए, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो जरूर शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।